नमस्कार दोस्तों, तो इस वीडियो में आप लोग जानेंगे basic english words meaning और साथ साथ मैं आप लोग को एग्जांपल्स दूंगा और आप लोग डेली लाइफ पे इंग्लिश कैसे बोल सकते हैं ये भी बताऊंगा। तो सबसे पहले मैं आप लोग को बता दूं, देखिए आई मतलब होता है मैं और एम मतलब हूँ, ठीक है। तो मैं हूँ ये हमेशा इसी प्रकार से लगा हुआ आएगा अगर हम Present की बात करेंगे। जैसे ही इज मतलब वह है, ही का यूज हम करते हैं पुरुष के लिए। सी इज वह है, सी का यूज करते हैं स्त्री। लीता इज मतलब किसी स्त्री का नाम है, ठीक है, तो हम कहते हैं लीता है। रवि इज मतलब रवि है, किसी पुरुष का नाम है। तो आप लोगों को यहाँ पर ये जो helping verb है इस पे ध्यान देना है। देखिए Ravi and Leeta are, Ravi और लीता है। जब दो लोगों की बात हो तो हम आर का यूज करते हैं। यू आर मतलब आप हैं या आप हो। दे आर मतलब वे हैं या वे लोग हैं। वी आर मतलब हम हैं। अब देखिए अगर हम बीते हुए समय में बताएं तो हम कहते हैं आई के साथ वॉज मतलब मैं था या मैं थी। लीता वॉज, लीता थी। इसी प्रकार से किसी पुरुष के साथ रवि वॉज, रवि था। रवि एंड लीता वर मतलब रवि और लीता थे। यहाँ पर अब दो लोगों की बात हुई तो हमने वर का यूज किया। यू वर आप थे, यू के साथ वर। दे वर मतलब कि एक से ज़्यादा लोग, वे लोग थे या वे थे। वी वर हम थे। और भविष्य के लिए मतलब भविष्य की बात बताने के लिए हम सभी के साथ will be का यूज़ करते हैं, जिसका मतलब होगा होगा या बनूंगा। इसी प्रकार से देखिए अगर आपको कहना हो मेरा, तुम्हारा, इस प्रकार से, तो आई जैसे मैं होता है, तो अगर मैं कोई चीज़ बताऊं ये किताब मेरी है तो मैं बोलूँगा दिस इज़ माई बुक, तो माई मतलब मेरा, वी मतलब हम, आवर मतलब हमारा, यू मतलब तुम, योर मतलब तुम्हारा, दे मतलब वे या वे लोग, देयर मतलब उन लोगों का या उनका, सी मतलब वह स्त्री के लिए और हर मतलब उसका, स्त्री के लिए यूज करते हैं। ही मतलब वह पुरुष के लिए, हिज मतलब उसका।
और Has और have का यूज़ हम करते हैं सिंपल सेंटेंसेस में कोई चीज़ पास है के मीनिंग में, ठीक है। हैड का यूज़ करते हैं हम कोई चीज़ पास था। दिस मतलब यह होता है और ये नज़दीकी बताता है। दीज मतलब ये सब और ये भी नज़दीकी बताता है। डैट मतलब वह, ये दूरी बताता है कि कोई चीज़ दूरी पर है। दोज मतलब वो सब, मतलब एक से ज़्यादा चीज़ दूरी पर है। अब मैं आप लोगों को सेंटेंसेस दिखाता हूँ। देखिए I am मतलब मैं हूँ, तो देखिए सेंटेंस बना सकते हैं हम I am happy मतलब कि मैं खुश हूँ। यहाँ पर हम कर सकते हैं I am sad, मैं दुखी हूँ। ऑनेस्ट, मैं ईमानदार हूँ, ठीक है, इस प्रकार से बना सकते हैं। तो आप लोगों ने देखा ये तो एडजेक्टिव थे, मतलब विशेषण। I am के बाद हम विशेषण लगा दे रहे हैं, मैं हूँ ये, ठीक है, मैं हूँ खूबसूरत, हैंडसम, कुछ भी एडजेक्टिव हो सकता है। और अगर हम नाउन लगाते हैं, किसी पद को लगाते हैं, जैसे I am a teacher, मैं एक टीचर हूँ। I am a cricketer, मैं एक क्रिकेटर हूँ, इस प्रकार से। ओके, अब देखिए ही के साथ इज का यूज़ करते हैं Present के लिए, वह है तो ही इज ऑनेस्ट, वो वो ईमानदार है। ही इज बैड, वो बुरा है। और देखिए पद बताने के लिए कि कौन सा पद है उसका, ही इज एन इंजीनियर, वो एक इंजीनियर है, ठीक है, ये पुरुष की बात कर रहे थे। अब देखिए स्त्री, स्त्री के लिए हम सी का यूज़ करते हैं, सी इज मतलब वह है, तो सी इज ऑनेस्ट, वो ईमानदार है, वो अच्छा है, वो बुरी, वो अच्छी है, वो बुरी है, इस प्रकार से, ठीक है। इसी प्रकार से सी इज एन इंजीनियर, वो एक इंजीनियर है, या फिर she is, she is a teacher, वो एक टीचर है, इस प्रकार से बना देंगे। ओके, देखिए लीता इज, लीता है मतलब किसी स्त्री का नाम है, उसके साथ भी हम इज का ही यूज़ करेंगे, या किसी पुरुष का नाम हो तो भी हम इज का ही यूज़ करेंगे। Lita is a kind girl, Lita एक दयालु लड़की है। Lita is a doctor, Lita एक डॉक्टर है। अब देखिए रवि इज मतलब रवि है, Ravi is a naughty boy, Ravi है एक नॉटी बॉय मतलब शरारती लड़का। Ravi is a singer, Ravi एक गायक है।
अब देखिए दो लोगों की बात, रवि एंड लीता आर, ठीक है, रवि और लीता हैं, रवि और लीता हैं, क्या है, गुड फ्रेंड्स, अच्छे दोस्त हैं, ठीक है। इस प्रकार से सेंटेंस आप लोग आसानी से समझ सकते हैं। अब देखिए यू के साथ आर का यूज़ करेंगे, आप हैं या आप हो या तुम हो, ठीक है। यू आर, आप हैं, क्या है, वेरी गुड, आप हैं बहुत अच्छे। यू आर, आप हैं अ स्टूडेंट, एक विद्यार्थी। अब देखिए दे आर मतलब वे हैं या वे लोग हैं, दे आर मतलब वे लोग हैं, क्या है, ड्रंक, नशे में, वे नशे में हैं या वे लोग नशे में हैं। दे आर मतलब वे हैं एम्प्लॉयज़ ऑफ दिस ऑफिस, इस ऑफिस के कर्मचारी, वे लोग इस ऑफिस के कर्मचारी हैं। वी आर हम हैं, वी आर का मतलब हम हैं, क्या है, वी आर हम हैं करेजियस मतलब साहसिक। वी आर एडिटर्स, हम संपादक हैं। अब देखिए Past के लिए मतलब बीते हुए समय के लिए, आई वॉज मैं था या थी। आई वॉज नॉट टिंगी, मैं कंजूस नहीं था। आई वॉज अ स्टूडेंट, मैं एक विद्यार्थी था। इसी प्रकार से लीता वॉज, लीता थी, किसी स्त्री का नाम है। Leeta was a kind girl, Leeta एक दयालु लड़की थी। Leeta was a doctor, Leeta एक डॉक्टर थी। अब देखिए रवि वॉज, रवि था। Ravi was a naughty boy, Ravi एक शरारती लड़का था। Ravi was a player, Ravi एक खिलाड़ी था। देखिए रवि एंड लीता वर मतलब दो लोगों की बात है तो हम वर का यूज करते हैं, रवि और लीता थे। रवि एंड लीता वर मतलब रवि और लीता थे, क्या थे, गुड फ्रेंड्स, अच्छे दोस्त। यू के साथ वर का यूज करेंगे, आप थे। You were सैड, आप दुखी थे। You were हैप्पी, आप खुश थे, इस प्रकार से। You were a cricketer, आप एक क्रिकेटर थे। दे वर मतलब वे थे या वे लोग थे, क्या थे, देखिए दे वर वे लोग थे, लोफर्स, लोफर्स मतलब आवारा। दे वर वे थे, क्या थे, हॉकर्स मतलब फेरी वाले। वी वर मतलब हम थे। वी वर करेजियस, हम साहसिक थे।
We were editors, हम संपादक थे। Will be, will be का मतलब होगा या फिर बनूंगा फ्यूचर के लिए। जैसे we will be courageous, we will be the editors, हम संपादक होंगे भविष्य की बात के लिए, ठीक है। You will be happy, आप खुश होंगे। I will be an engineer, मैं एक इंजीनियर बनूंगा। जब भी किसी पद की बात करेंगे तो उसका will be का मतलब होता है बनेगा, कोई कुछ बनेगा, ठीक है। आई मतलब मैं, माई मतलब मेरा, इसी प्रकार से वी मतलब हम, आवर मतलब हमारा, यू मतलब तुम, योर मतलब तुम्हारा, दे मतलब वे लोग, देयर मतलब उन लोगों का या उनका, सी वह स्त्री के लिए, हर उसका स्त्री के लिए, ठीक है। इस प्रकार से मैंने आपको बताया अभी। अब देखिए दिस इज माई बुक मतलब ये मेरी किताब है, माई का यूज़ किया। अगर हम बोले this is our book, our मतलब हमारा, हमारी किताब है। This is your book, your book मतलब तुम्हारा, देयर बुक उन लोगों का, हर बुक किसी स्त्री की बात है उसका, ठीक है। हिज बुक किसी लड़के या पुरुष की बात है उसका, ठीक है। दिस इज हिज बुक. तो इतना आप लोगों को पता चल गया। अब देखिए हैज या हैव का यूज़ करते हैं, कोई चीज़ पास है, ठीक है। आई, वी, यू, दे, इन सभी के साथ हम हैव का यूज़ करते हैं। मेरे पास है, हमारे पास है, तुम्हारे पास है, उन लोगों के पास है। क्या है? अ लैपटॉप, एक लैपटॉप। इसी प्रकार से ही, सी, इनके साथ हम हैज़ का यूज़ करते हैं, ठीक है। अगर हम बोले सी हैज़ अ लैपटॉप, उसके पास एक लैपटॉप है, और ही हैज़ अ लैपटॉप, उसके पास एक लैपटॉप है, इस प्रकार से। देखिए हैड मतलब Past के लिए कोई चीज़ पास था, इसके साथ सभी के साथ, सभी जितने सब्जेक्ट हैं उनके साथ हैड का यूज़ कर देंगे, ठीक है। और उसके बाद जो भी ऑब्जेक्ट हो वो रख देंगे। जैसे इसको मान लेते हैं सी हैड नॉलेज, उसके पास नॉलेज था, ज्ञान था, ठीक है। किसी भी सब्जेक्ट का यूज़ कर सकते हो, उसके बाद हैड का यूज़ करेंगे Past में ये बताने के लिए कि कोई चीज़ Past थी या था। अब देखिए दिस का यूज़ करते हैं हम नज़दीकी दिखाने के लिए। यह दिस इज़ माई रूम, ये मेरा कमरा है, मतलब ये हम दिस का यूज़ कर रहे हैं तो इससे ये पता चल रहा है कि कमरा मेरे नज़दीक है या मैं कमरे में ही हूँ। दीज मतलब ये सब, ये भी नज़दीकी दिखाता है लेकिन ये बहुवचन है। दीज आर, ठीक है, दीज के साथ आर का यूज़ करेंगे। माय फ्रेंड्स, ये सब मेरे दोस्त हैं।
ठीक है, तो मेरे पास होंगे तो ही तो मैं बोलूँगा ये सब मेरे दोस्त हैं। अगर मेरे से दूर होंगे तो मेरे दोस्त हैं, ठीक है। तो दीज का यूज़ करते हैं प्लूरल के लिए। डैट मतलब वह, दूरी दिखाने के लिए। That is our school, school मुझसे दूरी पे है और मैं दिखाता हूँ that is that is our school मतलब वो हमारा स्कूल है। दोज मतलब वो सब, ये भी बहुवचन है, ये भी दूरी दिखाता है। Those are dangerous dogs, वो सब खतरनाक कुत्ते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आप लोगों के लिए काफ़ी हेल्पफुल होगी और आप लोगों की इस वीडियो के माध्यम से काफ़ी कुछ मदद हुई होगी। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, उन सभी के पास पहुँचाएं जो बिल्कुल बेसिक से इंग्लिश सीखना चाहते हैं, ताकि वो अपनी बेसिक मजबूत करके इंग्लिश को इम्प्रूव कर सके। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए मैं इस वीडियो पे एम करता हूँ सिर्फ 500 लाइक हो जाए। तो thanks for watching, take care, bye.